किसान साथियों किसान साथियों, RAJ PATEL PATIDAR Kisan YouTube channel पर आपका स्वागत है। किसान साथियों, इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ किसानों के जो सवाल थे उनके बारे में। बहुत सारे किसान भाइयों के बहुत सवाल थे कि डॉलर चने कैसे लगाने हैं, बेड गीले करके लगाने हैं या सूखे में लगाना है, पानी कब देना है, कितना पानी देना है, ये सारी जानकारी मैं आपको मेरे इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और खरपर खर, खरपतवार नाशक के बारे में। तो किसान साथियों, अगर आप वीडियो मेरे चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि अगला वीडियो जो आएगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, जिससे आपको संपूर्ण जानकारी मिलती रहेगी हर फसल की। तो किसान साथियों, ये देखिए यहाँ पे हम डॉलर चने लगाने वाले हैं। अब सबसे फर्स्ट बात मैं खरपतवार की बात कर लेता हूँ, क्योंकि खरपतवार डॉलर चने में फर्स्ट बार ही डाल डालना है, फिर बाद में नहीं डलता है, इसलिए सबसे पहले खरपतवार की बात कर लेते हैं। मैंने पहले, पहले, पहले भी वीडियो बनाया है कि डॉलर चने में खरपतवार के लिए क्या करें। तो यहाँ पे डॉलर चने में खरपतवार के लिए आपको पेंडामेथिलिन तीस परसेंट इसी का स्प्रे ढाई सौ ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से स्प्रे करना है। उसके बाद किसान साथियों, यहाँ पे आपको ड्रिप द्वारा पूर्ण रूप से बेड गीला करना है। बेड इतना गीला करना है कि पानी यहाँ तक आ जाए और पूर्ण रूप से बेड पूरा गीला हो जाए, उस हिसाब से आपको यहाँ पे पानी चलाना है और बेड गीला करना है। क्योंकि किसान साथियों, बहुत सारे किसान भाइयों के सवाल थे कि डॉलर चने सूखे में लगाएँ या गीले में लगाएँ। तो अब मैं बता देता हूँ कि सूखे में लगाने से क्या नुकसान है। बहुत से किसान भाई बोल रहे थे कि नुकसान क्या है, कुछ नहीं नुकसान होता। नहीं होता है, मैं मानता हूँ नुकसान नहीं होता है, लेकिन क्या कारण से नुकसान हो सकता है। तो किसान साथियों, यहाँ पे डॉलर चने अपन आपने अगर यहाँ पे सोइंग की है मान लो सूखे में, तो यहाँ पे सूखे में सोइंग करने के बाद में, बोने के बाद में, अगर भगवान चाहे ऐसा नहीं हो, लेकिन आपकी मान लो थोड़ा पानी चला, अधूरा बेड गीला हुआ, उसके बाद में लाइट चली गई या ट्रांसफार्मर ख़राब हो गया या मोटर जल गई, कुछ भी हो सकता है, मोटर नहीं चली आपकी। तो किसान साथियों, यहाँ पे अगर आपने इतना बेड गीला हुआ है कि आधे डॉलर चने तक पानी गया है, आधे तक नहीं गया है, तो यहाँ पे आपका डॉलर चना अगर तीन चार दिन पानी नहीं आया, नहीं मिल पाया, तो वह पूर्ण रूप से ख़राब हो जाएगा। और जो आधा डॉलर अगर उग भी गया है तो उसमें फंगस आने के ज़्यादा चांसेस रहेंगे। इसलिए किसान साथियों, आप पूर्ण रूप से बेड गीला करें, ताकि पहले गीला कर लो, ताकि आपकी आपको ये परेशानी ही नहीं आए, फिर बाद में ये परेशानी आ सकती है। इसलिए आप पहले बेड गीला कर लेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा।
और किसान साथियों, यहाँ पे बहुत सारे किसान भाई पूछ रहे थे कि कितनी दूरी से पे लगाना है, तो ये किसान साथियों इस वीडियो में और बता देता हूँ मैं आपको। ये जो ड्रिप है, ड्रिप से 10 इंच इस साइड और 10 इंच इस साइड, और आपके पास अगर जमीन जगह ज़्यादा हो तो ज़्यादा भी दूरी भी कर सकते हो, कम हो तो कम दूरी भी कर सकते हो। और ऐसे जो लगाना है, ड्रिप साइड चलना है, इसमें तीन इंच पे, तीन इंच ऐसे, तीन इंच ऐसे, और इधर हो जाएगा आपका दस और दस, मतलब करीब बीस इंच। ऐसे चौबीस इंच तक भी हो, बाईस इंच तक तो भी कोई दिक्कत नहीं है। जितना दूरी रहेगी उतना बेस्ट रहेगा, क्योंकि ये ज़मीन ऐसे भी दूरी है यहाँ पे, ये जो नाली नाली रहेगी यहाँ पे ऑलरेडी दूरी रहेगी, यहाँ पे कम से कम डेढ़ फीट की दूरी रहेगी। जितना चौड़ा हो सकता है उतनी दूरी ड्रिप से जितनी दूरी पे लगा सकते हो उतनी दूरी पे आप लगा लो बेड पे, तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो किसान साथियों, ये हो गया, आपको बता दिया मैंने। और ये ध्यान रखना कि पहले बेड गीला करोगे तो आपको ज़्यादा फ़ायदा रहेगा, और बेड गीला करने के बाद तीन चार दिन बाद आप सोइंग करो, ताकि मज़दूर के हाथ ज़्यादा मिट्टी में नहीं हो। मिट्टी में ज़्यादा होने के बाद मज़दूर धीरे चलेंगे, आपकी मजदूरी ज़्यादा लग सकती है। और चना डालने के बाद वापस चना ऊपर आ जाता है, मिट्टी वाला हाथ रहता है तो वो वापस चने पे चिपक के ऊपर आ जाता है चना। इसलिए आप पहले ये काम करिए कि पेड़ गीला कर दीजिए, उसके बाद में यहाँ पे डॉलर चने की सोइंग करिए। तो किसान साथियों, वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा किसानों को शेयर करें और लाइक करना ना भूलें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय जवान, जय किसान।